नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल आपकी हेल्थ में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे समय से पहले शीशू का जनम होने के कुछ कानणों के बारे में दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सश्क्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल आपकी हेल्थ को सश्क्राइब कर लें ताकि आगयाने वाले वीडियो आप तक सीधे पहुंच सके चलिए दोस्तों शीशू का जनम नो महिनी से पहले यानि की 37 हव्तों से पहले हो जाता है तो इसे बच्चे को समय से पहले जनम ले लेता है इसे स्वश्टे सम्द्ध् और कई परेशानिया हो जाती हैं इतना ही नहीं ऐसे शीशू की देखवाल दूसरे बच्चों से ज्यादा करने पड़ती है और इन्हें संकर्मन का खत्रा भी हमेशा बना रहता है आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि सम्मे से पहले डिलवरी होने के क्या कारण है चलिए दोस्तों जानते हैं सम्मे से पहले शीशू जन देने वाली हो तो इसमें बच्चे सम्मे से पहले जनम ले लेते हैं दोस्तों अधिक मात्रा में बल्डिंग होना जब किसी महिला को अधिक मात्रा में बल्डिंग के समिश्य हो जाती है तो इस श्तिति में बच्चे का जनम अपनी नियमित सम्मे से पहले होता है हाला कि इस परिष्टिते में डॉक्टर की मदद लेनी चाहिए डॉक्टर से चैक अप कराना चाहिए दोस्तों एमेनियोटिक थेली का फटना बच्चे का सुरुक्ष्या कवच कहा जाने वाला पानी की थेली यदि किसी करणवस फट जाती है तब बेशीशू का जनम पहले हो जाता है क् इस थाली में लिप्टे होते हैं जैसे है थैली फटती है इसका साफ मतलब है किसीशू आ बाहर आने वाला होता है दोस्तों वजन कम होने के कारण है अगर आपको वजन कम है ऐसे में भी आफकी डिल्वरी समय से पहले हो सकती है इसलिए अपने खान पान का विशिश धियान रखें इसके अलावा यह दिया आपको पहला परशो भी समय से पहले हुआ है तब दूसरा भी इसकी समाम ना बढ़ सकती है इसलिए हम इसा डाक्टर से संप्रक करें और डाक्टर की निगरानी में कारिये करें डाक्टर की सला लेकर कारिये करें दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हमारे चैनल को सश्क्राइब कर लें ताकि आगया आने वाले वीडियो आप तक सीधे पहुंश सकें धन्यवाद दोस्तों